हमारे संतोष जी बिश्नोई को बुलाना चाहूंगा। जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट से इनका स्वागत। आपको ये अपने जो पर्यावरण संरक्षण में कुछ नवाचार हम किस प्रकार कर सकते हैं, इनसे रूबरू करवाएंगे संतोष जी बिश्नोई।
गुरु जम्बेश्वर भगवान की, गुरु जम्बेश्वर भगवान की, अमृता देवी बिश्नोई की, अमृता देवी बिश्नोई अमर रहे, अमृता देवी बिश्नोई अमर रहे। मंच पर विराजमान आज के इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि और विशिष्ट अतिथि और मेरे सामने असीम शक्ति सुनने की प्राप्त किए हुए आप सब श्रोतागण, मैं आप सबका कोटि कोटि स्वागत और अभिनंदन करता हूं, धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। आज मुझे एक विषय दिया गया है जो बहुत ही गंभीर विषय है और ये आने वाले समय में हमें एक बहुत ही अच्छा और प्रेरणादायी रास्ता प्रदान करेगा, ऐसी मुझे आशा और विश्वास है। मेरा जो विषय है, इस विषय को आप समझने का थोड़ा प्रयास करेंगे। प्लीज आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं हाथ जोड़ करके, आप परस्पर बात नहीं करें और एक बार के लिए मात्र पांच मिनट मेरी बात सुनें। मैं चाहता हूं आप ऐसा कर सकते हैं। आज का मेरा टॉपिक है आज़ादी का पिचहत्तरवां वर्ष और पर्यावरण के क्षेत्र में बिश्नोई समाज की नई भूमिका। हमारा देश आज आज़ादी का पिचहत्तरवां वर्ष मना रहा है, अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं। हमारी भारत की सरकार ने पिचहत्तर बड़े-बड़े कार्यक्रमों की एक श्रृंखला शुरू की है। क्या एक श्रृंखला हम शुरू नहीं कर सकते पर्यावरण के क्षेत्र में? हम भी कर सकते हैं। यदि हमारी दृढ़ संकल्प हो, इच्छा शक्ति हो, तो बिश्नोई समाज बहुत कुछ कर सकता है। चलिए, मैं वो नया क्या करने वाले हम उसके बारे में थोड़ा आपको बताना चाहता हूं। हम एक नई पर्यावरण क्रांति की शुरुआत कर सकते हैं, कर सकते हैं। और वो नई पर्यावरण क्रांति क्या है, उसके मूल आधार स्तंभ क्या है, वो भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। एक एक पॉइंट पर मैं बात करूंगा, टू द पॉइंट बात करूंगा। और सबसे पहला मेरा पॉइंट रहेगा वो है, आज क्योंकि हम विदेशी धरती पर हैं और इस विदेशी धरती पर एक बिश्नोई समाज का पहला अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन है और इस सम्मेलन में बिश्नोई समाज के अलावा विभिन्न समाजों के लोग भी आए हैं। मैं उनको भी धन्यवाद देता हूं, आपने भी बहुत बड़ा यहां इस कार्यक्रम में योगदान किया है। सबसे पहला स्तंभ जो मैं बताने जा रहा हूं वो स्तंभ है जाम्भोजी पर्यावरण कोष। हम कोई भी कार्यक्रम जब शुरू करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले वित्त की आवश्यकता होती है। चाहे ये कार्यक्रम ले लीजिए, चाहे और कोई कार्यक्रम, हमें वित्त की आवश्यकता पड़ती है। मुझे पूरा विश्वास है कि बिश्नोई महासभा और हमारे साहित्य अकादमी दोनों मिलकर के एक आज ही घोषणा करेंगे पर्यावरण कोष, जिस कोष में हम सभी लोग इच्छा अनुसार जितना कर सकते हैं सहयोग करेंगे, ताकि एक बड़ा पर्यावरण कोष बने और इस पर्यावरण कोष का उपयोग हम उस श्रृंखला में करें, हम पर्यावरण के क्षेत्र में काम कर सकें। मैं आप सबसे एक विनती करूंगा कि इस पर्यावरण कोष में जहां तक जितना आप कर सकें जरूर करें, और इस पर्यावरण कोष का पूरा का पूरी जिम्मेदारी हमारी महासभा और हमारे साहित्य अकादमी के पास रहेगी। इनके ही आदेश होंगे, इनके ही निर्देश के अंतर्गत वो चलेगी। ऐसा एक कोष बनना चाहिए। हम देखते हैं कि पर्यावरण के क्षेत्र में जब भी कोई बड़े-बड़े कन्वेंशन होते हैं, सेमिनार होते हैं, चाहे किसी भी सम्मेलन का देख लीजिए, वहां पर कोई न कोई कोष बनता है। मैं चाहता हूं कि एक बिश्नोई समाज का इस पर्यावरण के क्षेत्र का अलग से एक कोष हो, उसका खर्च केवल और केवल पर्यावरण के क्षेत्र में हो। ये कोष आज बनना चाहिए। मैं आप सबसे ये निवेदन करता हूं। दूसरी बात, जाम्भोजी अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण पुरस्कार। मैं चाहता हूं कि यहां से एक जाम्भोजी के नाम से अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण पुरस्कार की घोषणा हो, ताकि देश विदेश के अंदर पर्यावरण के क्षेत्र में काम करने वाले जो इन लोगों ने पर्यावरण के क्षेत्र में अतुलनीय, अकल्पनीय, अविशिष्ट मैं कह सकता हूं काम किए होंगे, उनको ये पुरस्कार दिया जाए। और ये पुरस्कार हमारी महासभा और हमारी साहित्य अकादमी मिल करके दें। मैं ऐसी अपेक्षा करता हूं और आशा करता हूं। ये दो चीजें बहुत बड़ी थी, एक पर्यावरण कोष और दूसरा जाम्भोजी अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण पुरस्कार। ये दोनों की दोनों बहुत जरूरी थी। तीसरी चीज है, जाम्भोजी भगवान के हमारे राजस्थान में अनेक पर्यटन स्थल है। मैं चाहता हूं हमारी सरकारों ने अनेक पर्यटन सर्किट बनाए हैं, जैसे कृष्णा सर्किट, जैसे बौद्ध सर्किट। मैं चाहता हूं कि गुरु महाराज के जो तीर्थ स्थल है, जितने भी तीर्थ स्थल है, उन सब में एक सर्किट बनना चाहिए और उस सर्किट का नाम हो जाम्भोजी पर्यावरण सर्किट, जिसमें सारे के सारे सर्किट हमारे तीर्थ स्थल शामिल हो जाए। ये तीसरा स्तंभ था। चौथा स्तंभ है, हम प्रत्येक जाम्भोजी का जो स्थल है, तीर्थ स्थल, प्रत्येक तीर्थ स्थल में एक अमृता देवी पर्यावरण पार्क की स्थापना होनी चाहिए, जिसमें हम सबका सहयोग होना चाहिए। ये मेरी चौथा आधार स्तंभ था। और पांचवा है जाम्भोजी पर्यावरण रथ यात्रा। हम जन जन तक जन जागरूकता के माध्यम से पर्यावरण के अंदर बिश्नोई समाज क्या कर सकता है, बिश्नोई समाज अन्य समाजों के बीच में नेतृत्व कैसे कर सकता है, इसके लिए मैं चाहता हूं हम सब मिलकर के एक विशिष्ट दिन, चाहे वो आपका 12 सितंबर कर लीजिए, जिस दिन हमारी अमृता देवी शहीद हुई थी, या जाम्भोजी महाराज का जन्म दिवस कर लीजिए, आप जैसा भी आदेश करेंगे हम उस दिन एक पूरे राजस्थान में एक बहुत बड़े स्तर पर एक रथ यात्रा जो कि पर्यावरण के क्षेत्र में हो, उसमें लोग पेड़ पौधे लेकर के साथ चले, ढोल और नगाड़ों के साथ वो पेड़ पौधे एक निश्चित स्थान पर ले जाकर के हम उगाएं, ताकि लोगों में जागरूकता फैले कि आज बिश्नोई समाज आजादी के 75वें वर्ष में हमारे बीच में एक प्रेरणादायी चीज हमारे सामने पेश कर रहा है, पर्यावरण के क्षेत्र में एक नवाचार कर रहा है। तो ये हमारा पांचवा पॉइंट था। छठा पॉइंट है जाम्भोजी। अब हम सबके मन में ये होता है कि हम पर्यावरण कोष भी बना दें, हम बहुत सारी चीजें भी करना चाहते हैं, लेकिन उसको संचालित कौन करे, उसकी नोडल एजेंसी कौन हो जो क्रियान्वित करे काम को। मैं चाहता हूं कि बिश्नोई महासभा और हमारी साहित्य अकादमी दोनों के अंतर्गत एक इन्हीं के अधीन एक प्रकोष्ठ बन जाए जो पर्यावरण प्रकोष्ठ हो।
इनके अधीन पर्यावरण प्रकोष्ठ बने जो राज्य स्तर का हो, वो अपने जिला स्तर पर और पंचायत और ग्राम पंचायत स्तर पर छोटी-छोटी वहां पर संस्थाएं स्थापित करें प्रत्येक गांव में। जब हम रथ यात्रा निकालें तो मैं चाहता हूं कि प्रत्येक ग्राम पंचायत स्तर पर, जिला स्तर पर वहां पर भी रथ यात्रा निकले और वहां से लोग तीन सौ तिरसठ पौधे लेकर के अपने गांव के निकट कहीं स्थान पर उनको पौधारोपण करें। मैं चाहता हूं इस प्रकार का कार्यक्रम भी, ये नवाचार है। और एक बात और बता देता हूं, हम जमीनी स्तर पर कुछ नहीं करेंगे, पीछे की चीजों का गुणगान करेंगे, कोई रिजल्ट नहीं आएगा, कुछ भी नहीं होगा। हमें करना होगा। हम भविष्य में क्या कर सकते हैं, ये हमारे अंदर कुछ होना चाहिए। हम कुछ आगे क्या करें, ये आपके प्रेरणा होनी चाहिए। और इस मंच से, और मैं चाहता हूं क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है, आपको हजारों सालों तक याद किया जाएगा इस सम्मेलन में पार्टिसिपेट करने के लिए। आज मैं सबसे पहले बिश्नोई महासभा ने इतना बड़ा अनूठा कार्यक्रम साहित्य अकादमी ने किया, उसके लिए इनको धन्यवाद देता हूं। और आप सबके लिए भी ये बहुत बड़ा गौरवान्वित करने वाला सत्र है, सम्मेलन है, क्योंकि इस प्रकार का मौका हर किसी को नहीं मिलता। इसके अलावा एक और, जब हमारी महिला सशक्तिकरण की बात आती है तो मैंने जिला और राज्य स्तर पर जो प्रकोष्ठ बताया, मैं चाहता हूं कि आप उसमें अमृता देवी पर्यावरण विंग के नाम से महिला विंग की का गठन भी कर सकते हैं, वो भी पर्यावरण के क्षेत्र में काम करें। तो इस प्रकार से ये मेरे नवाचार थे पांच छह, मैं चाहता हूं कि स्वीकार करें। और अंत में मात्र एक मिनट और लूंगा, ज्यादा आपका समय आ, मैं चाहता हूं कि हमारे राजस्थान के, देखो हम शुरुआत राजस्थान से करेंगे, हम हमारे घर से करेंगे, और घर से शुरुआत, घर में सुधार जो होता है वही हमारे धरातल का घर माना जाता है। मैं सबसे अंत में एक बात कहना चाहूंगा, पर्यावरण के क्षेत्र में, वन्य जीव रक्षा के क्षेत्र में अपना जीवन समर्पित करने वाले व्यक्तिगत प्रयासों के लिए हम जोरदार तालियां यदि बजा दे खड़े होकर के, मैं आपसे आपसे हाथ जोड़ करके विनती करूंगा, मैं प्रत्येक व्यक्ति का नाम ले रहा हूं और आप सब खड़े होकर के जोरदार तालियों से उनका स्वागत करेंगे। सब सबसे पहले ओशिया जोधपुर के राणा राम जी बिश्नोई के लिए जोरदार तालियां। पद्म श्री श्याम सुंदर जी पालीवाल राजसमंद के हैं, पर्यावरण के क्षेत्र में अतुलनीय काम किया है, जोरदार तालियां। पद्म श्री हिमताराम जी बांबू, आप नागौर के हैं, आपने बहुत ही शानदार काम किया पर्यावरण के क्षेत्र में, जोरदार तालियां। डूंगर कॉलेज के प्रोफेसर श्याम सुंदर जानी जी, बहुत बड़ा काम किया है, जोरदार तालियां। वन्य जीवों को बचाने के लिए मोखराम जी धारणिया ने बहुत बड़ा काम किया है, जोरदार तालियां।
वहां हो गए
टोंक जिले के ट्री मैन विष्णु कुमार लांबा जी, पर्यावरण के क्षेत्र में बहुत बड़ा काम किया है, जोरदार तालियां। ग्रीन मैन नरपत सिंह जी राजपुरोहित, आप बाड़मेर के हैं, आपके लिए भी जोरदार तालियां।
और फतेहपुर शेखावाटी जिनके पीपल बाबा मनरूप जेठू जी के लिए भी जोरदार तालियां होनी चाहिए। ये हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, हम इनके आदर्श को स्वीकार करें, उनको नेतृत्व देते हुए पर्यावरण के क्षेत्र में विशिष्ट काम हम कर सकते हैं। हमारा उद्देश्य, हमारा उद्देश्य तभी पूरा होगा जब हम इन लोगों के सपनों के साथ मिलकर के काम करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं बिश्नोई महासभा को और साहित्य अकादमी को धन्यवाद देता हूं कि आपने मुझे यहां पर बुलाया। और सबसे अंत में सबसे शानदार और जिनको मैं धन्यवाद दूंगा वो है Dubai की पूरी टीम, जिसने दिन और रात एक करके इस कार्यक्रम का आयोजन किया, जो जिन्होंने अपनी नौकरी को एक तरफ रख करके और बहुत बड़ा आयोजन किया। जोरदार तालियां उनके लिए भी हो जाए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सबसे विदा लेता हूं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार संतोष जी, आपने पर्यावरण के प्रति किस प्रकार हम नवाचार करके पर्यावरण का संरक्षण कर सकते हैं मंच से अपना वक्तव्य प्रस्तुत किया। बहुत आभार आपका।